बैनिफिट नमबर वन ब्लेड शुगर को कंट्रोल करता है एपल दोस्तो जो डाइबिटिक पेशेंट है उनके लिए एपल बहुत ही जादा फाइदे मन्द है दोस्तो एपल इंसुलिन के प्रोडेक्शन को भी अच्छा करता है बैनिफिट नमबर टू हेल्दी लीवर के ल होती है एगर आप दो दिन सिरफ एपल ही कहें तो आपकी बाडि से ना लेना है ना कोई और option लेना है detoxification process के लिए आप दो दिन स्रिफ apple खाके try कीजिए आपको बहुत ही अच्छे results मिलेंगे benefit number 3 weight loss करने में apple आपको बहुत help करेगा दोस्तो apple पे calories कम होती है और आपको apple जिब कभी भी आप apple खाओगे तो आपको fullness लगेगी आपको और भूक नहीं लगेगी जिसकी वज़े से आपको ज़ादा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी apple में fiber ज़ादा होता है और calories कम होती है जो आपको weight loss करने में बहुत ही ज़ादा help कर सकता है तो weight loss करने के लिए apple एक अच्छा option है benefit number 4 white और strong दातों के लिए apple दोस्तो जैस आपको पिछली वीडियो में part 1 में बताया था कि apple में calcium बहुत ही अच्छी मातरा में होता है तो दातों के लिए calcium बहुत important होता है और white दात आपको करना है और strong दात करना है तो भी apple आपके लिए बहुत ही एक अच्छा option हो जाता है apple खने से ना सिर्फ आपके दात का पीलाप option मिल जाता है benefit no.5 brain यानि दिमाग के health के लिए आपको apple बहुत ही जादा फाइदमन है दोस्तों इसमें quercetin पाया जाता है जो आपके brain की जो cells होते हैं उनको active रखने के लिए ये बहुत जादा health करता है Alzheimer जैसी बिमारी है इससे भी आपको apple दूर रखता है दोस्तों Alzheimer एक ऐसी बिमारी है जो जिसमें बंदा भूलने लगता है ये ज़्यादा तर बड़े लोगों को यानि old age people को ये होती है दोस्तों अगर आप अच्छा effect जाते हैं तो सेप को छिलके के साथ ही खाएं छिलका यानि उसकी जो skin होती है red वाली उसको ना निकाले छिलके के साथ खाने से आपको इसका बहुत अच्छा असर मिलेगा इंफोमेशन अच्छी लगी तो इस वीडियो को जादा जादा शेयर कीजिए ऐसे ये इंफोमेशनल वीडियो के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लेए सबस्क्राइब कीजिए power of knowledge को और bell icon को प्रेस कीजिए latest videos सबसे पहले देखने के लिए